Hello everyone, welcome to my channel Darpan of Gyan. My today's topic figure of speech. अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नए नए वीडियोज़ की लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे। और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें और शेयर करें। Figures Of Speech क्या कहते हैं, क्या होते हैं? इन्हें हिंदी में बोलते हैं अलंकार। वैसे तो ये कई प्रकार के होते हैं, लेकिन जो मैं ट्वेल्थ क्लास के लिए इम्पोर्टेंट है उन्हें हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। A figure of speech is an expression which is uncommon and deviation greater effect. अलंकारों का प्रयोग भाव प्रकाशन की शोभा बढ़ाने के लिए किया जाता है, यानी जहाँ यहाँ से जो भाव प्रकाशन होता है उसकी शोभा बढ़ाने के लिए अलंकार का यूज होता है। और ये मेन है simile. It is a figure of speech in which comparison is made between two objects of different kind. अब इसको एक डेफिनेशन में तो हम इस तरह से कहेंगे कि Figures Of Speech, अ, जो सिमिली है, यानी हिंदी में बोलते हैं उपमा अलंकार, तो ये हमारा कंपैरिजन करता है दो वस्तुओं के बीच, लेकिन वो वस्तुएँ डिफरेंट होती हैं, वो विभिन्न प्रकार की दो वस्तुओं के बीच कंपैरिजन करता है। और दूसरी भाषा में कहेंगे a simile is a comparison between two objects of different kinds which leave at least one point common. और इनमें एक वन पॉइंट, एक, एक पॉइंट तो इनमें कॉमन होता है। वस्तु विभिन्न प्रकार की होती है लेकिन इनका एक पॉइंट कॉमन होता है, समान होता है। The word as, like और so are use for comparison. और जो शब्द हैं इनकी खास पहचान होती है, एज, लाइक और सो का यूज़ किया जाता है कंपैरिजन के लिए। For example, life is like a dream. Life जो ज़िंदगी है वो सपने की तरह से है, तो यहाँ पर लाइक का यूज हुआ है, ये हमारा सिमिली यानी उपमा अलंकार है। She is lovely like a rose, वह गुलाब की तरह से प्यारी है, तो यहाँ पर लाइक रोज, इस यहाँ पर तुलना की गई है रोज से, तो ये लाइक, लाइक है यहाँ पर, तो हमारा ये सिमिली यानी उपमा अलंकार है। She is as firm as rock, वह इतनी दृढ़ है जितनी की चट्टान, तो यहाँ पर एज का यूज हुआ है, ये हमारा सिमिली यानी उपमा अलंकार है। I wander lonely as cloud, और हम, अ, मैं बादलों की तरह से अकेला इधर उधर घूम रहा था, यहाँ पर हमारा ये इसकी तुलना की जा रही है बादलों से, तो यहाँ पर हमारा ये सिमिली यानी उपमा अलंकार है। नेक्स्ट है मेटाफर। मेटाफर को हिंदी में बोलते हैं रूपक अलंकार। A metaphor is an implied simile or a implied comparison. It does not like simile state that one thing is like another or acts as another, but takes that for granted as if the two things were one. अब इसको कहेंगे रूपक में तुलना की जाने वाली बातों को एक मान लिया जाता है तथा तुलना प्रकट करने वाले शब्द एज लाइक अथवा सो का प्रयोग नहीं किया जाता है। अब इसमें क्या होता है कि जो इसका जो तुलना की जाने वाली बातें होती हैं उनको तो एक मान लिया जाता है, लेकिन जो तुलना प्रकट करने वाले शब्द होते हैं उनका यूज़ नहीं किया जाता। रूपक अलंकार एक प्रकार की लुप्त या छिपी हुई सिमली है। इसको लुप्त या छिपी हुई सिमली कहते हैं, यानी उपमा अलंकार कहते हैं। यह सिमली की तरह यह नहीं बताती कि एक वस्तु दूसरी की भांति, परंतु यह प्रकट करती है कि दोनों वस्तुएँ एक ही हैं। इसमें ये नहीं बताया जाता कि वो एक वस्तु दूसरे की ही भांति है, लेकिन उसमें ये तो प्रकट होता है कि दोनों वस्तुएँ एक ही हैं। दूसरे शब्दों में कहेंगे, in metaphor the things compared are treated as one and the sum and the words of comparison as like और सो आर नॉट यूज्ड। तो इसमें ये तो लगता है बातों को तो एक मान लिया जाता है तुलना प्रकट कर, लेकिन तुलना प्रकट करने वाले जो शब्द होते हैं सिमिली में लाइक सो एज इन सब का यूज़ नहीं किया जाता। For example, Kalidas is the Shakespeare of India. Kalidas Bharat के शेक्सपियर हैं। तो यहाँ पर तुलना इसमें की जा रही है किससे? शेक्सपियर से कालिदास की। He is the star of family, वह अपनी परिवार का तारा है। The life is not a bed of roses, और जो ज़िंदगी है वो बेडों की, वो सॉरी, रो, गुलाबों की सैया नहीं है। तो यहाँ पर इससे इसका कंपैरिजन तो किया जा रहा है, लेकिन यहाँ पर शब्दों का यूज़ नहीं किया जा रहा। नेक्स्ट है पर्सोनिफिकेशन। पर्सोनिफिकेशन होता है मानवीकरण। पर मानवीकरण जो अलंकार होता है, इस अलंकार में निर्जीव वस्तुओं तथा भावों को सजीव मानकर व्यक्ति के रूप में वर्णन करते हैं। In personification lifeless objects and abstract ideas are thought of persons having life. और इसमें जो होता है वो इस अलंकार में निर्जीव वस्तुओं तथा भावों को सजीव मानकर व्यक्ति के रूप में वर्णन किया जाता है। For example, opportunity knocks at the door but once. जो अवसर है वो दरवाज़ा खटर खटखटाता है लेकिन एक बार। अब इसको देखेंगे, इस वाक्य में अपॉर्चुनि अपॉर्चुनिटी जो है वो खटखटाने का कार्य कर रही है, जबकि खटखटाने का कार्य जीवित प्राणी ही करता है। अतः इस वाक्य में अपॉर्चुनिटी का मानवीकरण किया गया है, यानी अपॉर्चुनिटी इसमें पर्सोनिफिकेशन है। Authority forgets a dying king, तो इसमें क्या है कि अथॉर यहाँ पर बताया जा रहा है कि अथॉरिटी भूल जाती है, यानी इसको एक मानव की तरह से सजीव रूप में वर्णन किया गया है। तो ये हमारा पर्सोनिफिकेशन है। लव is blind, blind तो इंसान या फिर कोई जीवित प्राणी ही हो सकता है, तो यहाँ पर ये हमारा लव को यहाँ पर ब्लाइंड बताया गया है, तो यहाँ पर हमारा पर्सोनिफिकेशन है। नेक्स्ट है अपस्ट्रॉफी। अपस्ट्रॉफी होता है संबोधन।
An apostrophe is a direct address to the dead, to the absent और टू पर्सोनिफाइड ऑब्जेक्ट और आइडिया। जो अपन ये संबोधन होता है, यह अलंकार है जिसमें मृत, अनुपस्थित या मानवीकरण किए हुए पदार्थ या विचार को संबोधित किया जाता है। इसमें किसी मृत को या फिर जो वहाँ पर उपस्थित ना हो उसको या मानवीकरण किए गए ऑब्जेक्ट को इसमें संबोधित किया जाता है। Liberty why are you so dear, death come soon, grave where is the victory. तो इसमें इनको संबोधित किया जा रहा है। लिबर्टी तथा डेथ को नाम से संबोधित किया गया है इसमें, तो ये इसमें हमारा अपस्ट्रोफी यानी संबोधन अलंकार है। नेक्स्ट है हमारा ऑक्सीमोरन यानी विरोधाभास। In this figure of speech two opposite qualities are added to the same thing. इस अलंकार में एक ही वस्तु में दो परस्पर विरोधी गुणों को दिखाया जाता है। जहाँ दो परस्पर विरोधी गुणों को दिखाया जाता है वो हमारा होता है ऑक्सीमोरन यानी विरोधाभास अलंकार। For example, he is regularly irregular. अब इसमें आप कहेंगे रेगुलरली और इरेगुलर दोनों चीज़ों का यूज हुआ है। जब हम इसके भाव को देखेंगे, ही is regularly irregular यानी वह कभी नियमित है ही नहीं, वो हमेशा अनियमित है। Life is a bitter sweet, जिंदगी एक कड़वा सच है यानी कड़वा सच है। This is an open secret, ये एक खुला हुआ रहस्य है। तो इसमें जब दोनों चीज दोनों चीज़ों को अपोजिट, इनकी अपोजिट क्वालिटीज़ को यहाँ पर जब दिखाया जाता है तो वहाँ हमारा होता है ऑक्सीमोरन यानी विरोधाभास। नेक्स्ट है हाइपरबोल, अतिशयोक्ति। In hyperbole things are shown greater or less, better or worse than they really are. इस अलंकार में किसी वास्तविकता से कहीं अधिक बढ़ा चढ़ाकर या बहुत घटाकर प्रकट किया जाता है। यानी इस अलंकार में जो बात कही जाती है वो या तो बहुत बढ़ा चढ़ाकर कही जाती है या बहुत घटाकर कही जाती है। For example, she wept oceans of tears, वह रोई, वह रोई समुद्र के सागर जितने आंसुओं से। तो इसमें बात को उसके आंसुओं की तुलना सागर से की है, इसमें बात को बहुत ही बढ़ा चढ़ाकर कहा गया है। Rivers of blood flooded in the battle, लड़ाई में जो युद्ध में खून की नदियाँ बहने लगीं। तो यहाँ पर बात को बहुत बड़ा चढ़ाकर कहा गया है। Onomatopoeia, in this figure of speech the sound suggests the sense और मीनिंग। ये होता है हमारा ओनोमोटोपोइया होता है ध्वनि सूचक। तो इसमें क्या होता है, इसमें ध्वनि को साधारण भिन्न भिन्न पक्षियों, जानवरों तथा वस्तुओं की ध्वनि के लिए अंग्रेजी में भिन्न भिन्न शब्दों का प्रयोग किया जाता है। इन शब्दों से संबंधित ध्वनि को जाना जा सकता है, उन्हें ध्वनि सूचक यानी ओनोमोटोपोइया कहते हैं। For example, A babble on the pebble, तो इसमें बेबल कंकड़ पत्थरों, पेबल पर नदी के बहने की कलकल ध्वनि प्राकृतिक आवाज़ को दर्शाता है। इसमें बीज हम यानी मधुमक्खी के भिनभिनाने का बोध होता है। तो ये हमारा ओनोमोटोपोया अलंकार है। Thank you guys for watching my.